तराई पश्चिमी वन प्रभाग के फाटो जोन में बने ट्री हाउस को सैलानियों के रात्रि विश्राम के लिए खोल दिया गया है। ट्री हाउस का शुभारंभ पी सी सी एफ विनोद कुमार सिंघल और विधायक दीवान सिंह बिष्ट ने संयुक्त रूप से फीता काट कर किया। रामनगर के दो दोस्त ट्री हाउस में रात्रि विश्राम करने से पहले सैलानी बने। हालांकि ट्री हाउस को पंद्रह दिसंबर से खोला जाना था, लेकिन विभाग ने दो दिन पहले ही ट्री हाउस का शुभारंभ कर दिया। बता दें, पी सी सी एफ ने बताया कि फोटो क्षेत्र में तीन और ट्री हाउस बनाए जाएंगे ताकि यहाँ आने वाले सैलानी प्राकृतिक का लुत्फ उठा सके। सैलानियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए ट्री हाउस में सभी सुविधाएं दी गई है। यहाँ सैलानियों को प्रकृति से नजदीक रहने की अनुभूति मिलेगी। ट्री हाउस को एक विशालकाय बेहद आकर्षक पेड़ बनाया गया है। वहीं कैंटीन बनाई गई है जिसे स्वयं सहायता समूह की महिलाएं संचालित करेगी। जसपुर से प्रदीप श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
हमारे तीन ट्री हाउस बनाने का प्लान है इसी फाटो जोन में, ताकि एक जगह जब दो तीन ट्री हाउस बन जाएंगे तो हम वो सुविधाएं दे पाएंगे जो लोगों को यहाँ पे चाहिए, चाहे वो बिजली की है, पानी की है, मान लो कोई अपने स्टाफ और गाड़ी के साथ आता है तो स्टाफ को रुकने की है। और दूसरा है किचन, क्योंकि कोई भी आएगा तो एक आदमी के लिए खाना बनाने के लिए रखना या वो भी एक दिक्कत है, तो दो तीन ट्री हाउस होंगे तो इसमें। आ,